एक बार एक सुनार की आकस्मिक मृत्यु के बाद उसका खानदान मुसीबत में पड़ गया और उसके पूरे परिवार को भोजन के भी लाले पड़ गए। एक दिन मृत सुनार की पत्नी ने अपने बेटे को नीलम का एक हार देकर कहा, बेटा, इसे अपने चाचा की दुकान पर ले जाओ, कहना ये बेचकर कुछ पैसे दे दें। बेटा वो हार लेकर अपने चाचा के पास गया। चाचा ने हार को अच्छी तरह देख और परख कर कहा, बेटा, माँ से कहना कि अभी मार्केट बहुत मंदा है, थोड़ा रुक कर फरोख्त करना, अच्छे दाम मिलेंगे। फिर उसे थोड़े से रुपए देकर कहा कि तुम कल से मेरे दुकान पर आकर बैठना। अगले दिन से वो लड़का रोज दुकान पर जाने लगा और वहां हीरो जवाहरात की परख का काम सीखने लगा। कुछ ही दिनों में वो बड़ा माहिर बन गया। लोग दूर दूर से अपने हीरे व जेवरात की परख कराने उसके पास आने लगे। एक दिन उसके चाचा ने कहा, बेटा, अपनी माँ से वो हार लेकर आना और कहना कि अब मार्केट में बहुत तेजी है, उसके अच्छे दाम मिल जाएंगे। दूसरे दिन माँ से हार लेकर जब लड़के ने उसे परखा तो पाया कि वो तो नकली है। फिर उसने कुछ सोचकर उस हार को घर पर ही छोड़ दिया और दुकान लौट आया। चाचा ने पूछा, हार नहीं लाए? उसने कहा, वो तो नकली था। तब चाचा ने कहा, जब तुम पहली बार उस हार को लेकर आए थे, उस वक्त अगर मैंने उसे नकली बता दिया होता तो तुम सोचते कि आज हम पर बुरा वक्त आया तो चाचा हमारी चीज को भी जाली बताने लगे। आज जब तुम्हें खुद ज्ञात हो गया तो पता चल गया कि हार नकली है। सच तो यही है कि इल्म के बगैर इस दुनिया में ऐसे ही galatfehmi Ka Shikar होकर पारिवारिक और बेहद करीबी रिश्ते बिगड़ते हैं।